नमस्कार, मैं कविता उनियाल, आप देख रहे हैं media today TV. Saudi Arab के जेदा में चल रहे hajj expo 2023 का आज आखिरी दिन है। हज यात्रियों को लुभाने के लिए सऊदी अरब कोशिशों में लग गया है। hajj Expo 2023 में घोषणा की गई है कि सऊदी अरब जल्द ही Made in मक्का और Made in मदीना के प्रोडक्ट लांच करेगा। हज एक्सपो में सऊदी अरब के उद्योग और खनिज संसाधन मंत्री ने घोषणा की है कि तीर्थ यात्रियों के लिए जल्द ही ये उत्पादन लाए जाएंगे। उन्होंने कहा है कि हम मक्का और मदीना में बने उत्पादकों की क्वालिटी और ज्यादा बढ़ाएंगे ताकि वो बेहतर बने। मंत्री ने कहा है कि उनका मंत्रालय Made in Saudi प्रोग्राम के मुताबिक इन उत्पादकों को लांच करेगा। इस लांच की तैयारी के लिए मंत्रालय हज और उमरा मंत्रालय के साथ मिलकर काम कर रहा है। सऊदी अरब के crown prince मोहम्मद बिन सलमान ने 2021 में made in Saudi programme launch किया था। ये प्रोग्राम सऊदी अरब के crown prince के विजन 2030 का हिस्सा है। hajj Expo 2023 के जरिए हज यात्रियों के लिए बेहतर सुविधा और उनके अनुभव को बेहतर बनाने पर चर्चा की गई। आपको बता दें, हज 2023 बेहद खास है क्योंकि कुछ सालों से कोरोना की वजह से हज पर जाने वाले यात्रियों पर कई तरह की पाबंदियां लगी हुई थी। यहां तक कि कुछ लोग ही हज पर जा रहे थे, लेकिन इस बार सऊदी अरब ने ये सारी पाबंदियां हटा दी हैं। यानी इस बार हज वैसा ही होगा जैसा कोरोना से पहले होता था। सऊदी सरकार ने इस बार हज यात्रियों से उम्र की पाबंदी भी हटा दी है। इतना ही नहीं, हज और उम्रा पर जाने वाले लोगों की वीजा की अवधि 30 दिन से बढ़ाकर 90 दिन तक कर दी गई है। सऊदी अरब ने घोषणा की है कि इस बार भारत से पौने दो लाख लोग हज पर यात्रा करने आएंगे। सऊदी अरब ने इससे पहले कभी भी भारत के लिए इतना बड़ा कोटा आरक्षित नहीं किया था। कोविड महामारी के दौर में सऊदी अरब ने हज यात्रा करने वाले लोगों की उम्र सीमा पैंसठ साल तय कर दी थी, लेकिन अब ये सीमा हटा दी गई है। सऊदी अरब ने अपने नागरिकों के लिए हज रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू कर दी है, लेकिन दूसरे देशों के लिए अभी ये रजिस्ट्रेशन शुरू नहीं हुआ है। आपको बता दें, दुनिया भर के मुसलमानों के लिए सऊदी अरब में मक्का और मदीना शहर सबसे पवित्र माने जाते हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए सऊदी अरब ने Made in मक्का और made in Madina product launch करने की घोषणा की है। अगर आपको न्यूज अच्छी लगे तो न्यूज को Like करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे media today TV चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी न्यूज सबसे पहले आप तक पहुंचे। अब मैं आपको अगली खबर के साथ मिलूंगी। शुक्रिया।